हेलो काईज, वेलकम डू टेकिया सो यूटीब चनल और वीवो की V-Series के बारे में आप सभी को पता होगा इंडियन मार्केट में काफी ज़्यादा पॉपलर है स्पेशली ओफलाइन मार्केट में अभी कुछ ही मैंने पहले यहाँ पर वीवो ने अपनी वीवो वी 29 सीरीज को जो इंडियन मार्केट में लांच करा था अब फाइनली वीवो इसकी सक्सेसर सीरीज को इंडियन मार्केट में कुछ ही दिनों में यहाँ पर जो लांच करने वाली है जिसका नाम रहा है यहाँ पर वीवो वी 30 सीरीज यहाँ पर टोटल आपको दो स्मार्टफोन देखने को मिलेंगे Vivo V30, Vivo V30 Pro and launch से पहले यह स्मार्टफोन के first look इनको specification वगरा लीक हो का है वो आज की studio में आप लोगे साथ में share करूँगा क्या कुछ आप price point expect कर सकते हो यह स्मार्टफोन को लेके complete detail देने वाले हो so guys still यह वीडियो स्टार्ट करते है so friends वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं बिना time waste करें फटा फटा से आपको upcoming Vivo V30 series के जितने भी specification first look लीक होए वो आप लोगे साथ में share कर देता हो तो back panel देखोगे दिखने में दोनों smartphone identical है camera layout आप देखोगे थोड़ा different app का ये बार आपको देखने को मिलेगा flash आपको काफी बड़ा सी देखने को मिलेगा Vivo की branding है वसे दोनों smartphone का design आपको कैसा लगा मुझे बताना नीचे comments में display के अगर हम बात करें दोनों में आपको 8GB, 12GB अलग-अलग variants देखने को मिलेंगे dual sim का support रहेगा SD card slot देखने को नहीं मिलेगा performance के अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको changes देखने को मिल सकते है जो Vivo V30 5G रहेगा वहाँ पर तो confirm है कि snap dragon का 7th Gen 3 वाल एक 5G chipset मिलेगा तो pro वाले में यह दोनों में से बताया जारा एक processor आपको देखने को मिलने वाला है camera's के अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको तोड़ा difference देखने को मिल जाता है जो Vivo V30 5G smartphone यहाँ पर आपको back में dual camera का setup मिलता है जो primary sensor है वह आपको 50 megapixel का आपको एक ultra wireless camera मिलता है तो यह आपको 12 megapixel का एक tele photo lens भी आपर दिया गया जो selfie camera दोनों smartphone पे आपको 50 megapixel का देखने को मिल जाता है तो camera department में दोनों smartphone काफी solid होने वाले Android version and UI के अगर हम बहुत करें तो दोनों में Android 14 out of the box मिल जाएगा दोनों ही front touch OS पे run करेंगे sensors दोनों में यह आपको सारे मिल जाएंगे including in display fingerprint scanner, face unlock का feature sadly 3.5 headphone jack का support नहीं मिलेगा अब bottom firing single speaker मिलेगा stereo speaker का support मिलेगा वो तो आगे चल के हमें पता लगेगा battery life के अगर हम बात करें दोनों में आपको 5000 image की battery मिलेगी type C port के साथ में दोनों में 80 watt की fast charging का support रहेगा and out of the box आपको fast charger देखने को मिलने वाले तो guys यह overall यहाँ पर upcoming vivo V30 series smartphone को लेगे जो specification वगरा लीक हो कहते अब बात करें तो यह smartphone हम इंडियन market में कब मिल सकते है इंडिया में इसकी क्या price point हम expect कर सकते है तो इंडिया launch के अगर हम बात करें तो या तो यह smartphone आपको February की last week में देखने को मिलेगा या March की first week में आपको देखने को मिल सकते है इंडिया price point के अगर हम बात करें बताया ज़रा जो vivo V30 5G smartphone रहेगा इंडिया में 30-32,000 रुपीस के बीच में देखने को मिल सकते है जबकि जो pro वाला विरेंडे अराउं 38-40,000 रुपीस के बीच में बताया ज़रा इसकी price point हो सकती है बसे कैसा मज़े कम सक्षिन ने बताना upcoming vivo V30 series को ले क्या आप कितने ज़ादा excited हो जितने भी fast look, specification वगरा, leak हो क्या है आपको कैसे लगे और आपके सबसे इसका इंडिया price point क्या होना चीए मज़े बताना नीचे कमेंट्स में सब्सक्राइब कर आपको यह पसंद आए तो लाइक कर भी शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब कर देना मैं में तापस के लिए किसी फीडियो में चुप्तक के लिए thank you